नमस्कार फ्रेनेस फिर से एक नई वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है तो सबसे पहले मैं आज बहुत आज इंपोर्टेट आपको बात बताने में लोग जो आपको अगर पाता नहीं है तो चैंसर रिलेटेट वीडियो जो बात है मैं उसी का आपको हम बताने व नहीं है तो तो में वीडियो को लाइक कर दिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ठीक है तो सबसे पहले आपको हम बता रहते हैं आप देख रहे हैं here, यहां आपदेख रहे हैं real Excel not इसको हम बोलते हैं ठीक है उसका बाहन हम इधर सबसे पहले हम आपको एक बात और बताने वाला और इस नोट के बारे में आपको जनका ज़िए कि इसका नाम क्या है जब मैं इसका नाम आपको बताता है ठीक है इसका नाम है sleep nut यह आप देख रहा है यहाँ पर इसको हम बोलते है sleep nut ठीक है और तीसरा नामर हम आपको बताते हैं यह आप देख रहे हैं यह जो दोस नामर का nut हमारा जो है इसको हम क्या बोलते हैं drive chain lock nut यह हमारा drive chain lock nut है यह वाला ठीक है और उसके बाद जो हमारा यह देख रहे हैं आप जो बार नामर का nut दिया है इसको हम बोलते हैं drive chain arresting nut हम इसको बोलते हैं ठीक है उसके बाद हम बताते हैं यहाँ पर आपको यह mark दीख रहा होगा ठीक है यहाँ पर आपको छीक से हम दिखाईएगा यह इसको हम बोलते हैं index mark ठीक है इसको हम बोलते हैं index mark ठीक है और उसके बाद हम बाल कर लेते हैं इस इस वाले जो देख रहे हैं आपर एक दो तेन च्यार पाँच छे यहाँ पर छे निशान आपको दिख रहा है यहाँ पर इसका नाम है यह हो गया ठीक है उसके बाद हम यहाँ पर बात कर लेते हैं चैन जो हमारा देख रहे हैं यह बाई का चैन भी पुरा ठीला हो चुका है इसके दूब हम आपको इसको अच्छी तरह से बिलाएंगे इसको अर्यक्टे वच्छी सो करेंगे इसका चैन हमारा प्रोपर इसमें होना चाहिए जिससे आपको हम दिखा रहते हैं यहाँ पर आए हमारा चैन आपको दिख रहा है इसको उपर नीचे 25 mm होना चाहिए इतना पर आप आप देख रहे हैं इतना पर इसको अलका फीरी रहना चाहिए तब यह अमर्ट इसको भी आपको मताते हैं इसको क्या बोलता है इसके बोलते हैं ड्राइब चैन एसकेल ठीक है इसको हम 25 mm एसको हम फिरी रखना चाहिए लुगराना चाहिए इसको ठीक है तब यह पर हमरा काम करता है ठीक है और जो यहाँ पर जो केप लगता है उसको हम के इसका हाफ को ऐल्ड के बोलते हैं ठीक है तो मैं भी और चैन आपको यहां पर देख रहें आप को दिखा रहें यहां आ जो डिया दाता长 पर देखा थैं pressed को बॉल्भर को मिला कर देखाता हूं है चांए हमारा एक प्रोपर कैसा यहां जा च्छालते हैं उस सबसे पहले आप देख रहे हैं कि मैंने थोड़ा सा और टाइट कीजिए उसको जैसे कि आप देख रहे हैं यह चैन को मैंने प्रोपर इसको कस लिया हूं देख रहे हैं इसमा इसमें प्ले होना चाहिए ठीक है तब ही हमरे प्रोपर काम करेगा इसके बाद यहां पर हम्मार काप दिखा लेते हैं यहां पर आप देख रहे हैं इसके सामने आपर कट जो इसमें कट देखता है यहां पर है इसका मैंने इस डाटों के यहां पर कसा हूं ठीक है इस पर दो नमबर हड़ाई कर दिया है दो से थोड़ा सा आगे है इसका ठीक है है यहां आप आप देख रहे हैं यह भी हमारा प्रोपर है ऊज्टन देख रहे हैं इसको में प्रोपर क lien टैट हो चुका है ठीक है इसे प्रोपर कर दिया हूं ठीक है अगर यह विडियो आपको ऐसले क rag़िते इन बीडियो कंटी कर दिए